हम लोगों ने last class में magnetic effect of current खतम कर चुके थे फिर हम लोगों ने magnetic properties of matter भी खतम कर दिया और Earth's magnetic field भी खतम कर दिया था एक चीज़ बची हुई है या कि bakery कि दो जीज भाइक है एक तो है इलेक्ट्रिक मोठर और दूसरा है एक ऐलेक्ट्रिक मोठर Etuk export अलूपनेोंध्टरीक मैसेमगरित क्या सर्मेजरिंग अलिए अमीटर ऐसा कंस्ट्रक्षिन आफ गैलो मेटर वर्किंग आलो मेंटर थिक जब यह एक तो है गैल जबनो मीटर और क्या है तो क्या आइक अबाता ऒर्लेज एक डेल गैलो मेंटर और मोटर है जब आए ठीक है, मोटर कौन सा वाला है तो डीसी मोटर डाइनमो कहते हैं इसकोब दीसी मोटर, ये दो चीज़ा हमें पढ़ नी है, ठीक होटा, तो डीसी मोटर का कंस्रक्शन आप लोगों ने क्लाश 10 पही पढ़ा था, स्थेम वही चीज जहाँ पर है, देखते हैं कैसे काम करता है, डीसी मोटर देखे क्या होगा कि एक होर्षू मैगनेट लेंगे माल लगत होर्षू मैगनेट में इधर नौर्थ वना इधर साउथ वना ठीक है इस होर्षू मैगनेट के अंदर हम लोग एक कोईल रखेंगे ठीक है इस कोईल में करेंट जा रहा है अच्छा कोईल के अंदर हम लोग करेंट फोगरेंगे कैसे हम इसको कनेक करेंगे एक इसको एक बेटरी से करेक करड़ेंगे तेटी समझ में आ रहे हैं यह जो कमीर जो हामिच्छ है इस अपनी ऐक्सिस के बाउट यह ऐसे गुल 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 गुमेगा अगर हम करेंट को एलाओ करेंगे तो कैसे समझते हैं अभी ऐसे गुमेगा कैसे गुमेगा यह चक करना है मैंने अपने मन से बोल दिया कि क्या हुआ करेंट यहां से ऐसे जाएगा आई जी करेंट यहां गया आई फिर करेंट इधर से आया और ऐसे चला गया ठीक है और इस तरीके से करेंट इस आमेचर के अंदर या फिर कोईल के अंदर घूमने लगा अगर हम इस लूप के वारे बात करें, तो इस लूप का जो magnetic moment है, इस moment पर, इस instant पर, वो किदर होगा? वो magnetic moment बाहर की तरफ होगा, सबको दिख रहा है? कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है? North pole इधर है, South pole इधर है, इसले magnetic field इधर है तो अब सोचिए, बाहर की तरफ M vector है, और इधर की तरफ B vector है, तो torque कैसे लगएगा इसमें? M cross B, मतलब torque का direction किदर होगा, उपर की तरफ इतना आप लोग right hand thumb rule लगा के देख सकते हैं, M vector cross B vector का direction क्या आ रहा है? torque का direction आ रहा है, उपर की तरफ आ रहा है ठीके बटा, कोई दिक्क्र देश में? इस टॉर्क की वज़े से ये उपर वाले angular acceleration से याए, उपर वाले omega से घूमेगा, कुछ ऐसे है ना? हाई ना? हो भी इस कहा होन किया आपने है हुआ हुआ चलो तो हमें क्या कर रहा था? torque उपर की तरफ आया, इस direction में तो alpha भी इधर याएगा, यह जो आपका coil है, यह इस तरफ घूमेगा, मतलब यह वाला end अंदर की तरफ जाएगा यह वाला वायर और यह वाला वायर बाहर की तरफ आएगा ठीके? समझ मैं इस बात? होगा क्या? यह जो torque है यह torque इस magnetic moment को magnetic field की तरफ लाने की कोशिश करेगा, यह जो magnetic moment उपर है इसको घुमा कर magnetic moment को magnetic field की तरफ औरियंट करने की कोशिश करेगा है ना? पर बीच रास्ते में क्या हुआ? हम लोगों ने जब यह 90 degree से घूम जाएगा जैसी यह magnetic moment जैसी यह 90 degree से घूमेगा, मतलब magnetic moment के तरफ यह magnetic field के तरफ आएगा उसको इसको उबर टॉक तो जीरो लगेगा पर उस वक्त इनर्टिया की वज़े से यह अपना motion continue करेगा और जैसी यह 90 degree से जाए टन करेगा हमारे जो connection है यह interchange हो जाएगा मतलब अगर यह वाला point A है, यह वाला point B है B अधर है, C अधर है और D अधर है और इस तरीके से हमारी batteries, battery जो भी भी लगी हुई है ठीक है? तो क्योंकि battery ऐसे है current यहाँ पर ऐसे जाएगा, यहाँ पर current D से C जाने वाला है, यहाँ B से A आने वाला है तो current का direction जो यहाँ A से B था अब B से A हो गया, यहाँ C से D था यहाँ D से C हो गया तो current का direction change हो गया लेकिन इस वाज़े से torque का direction magnetic moment का direction अब भी उपर रहा इवन दो यह 180 degree से घूम चुका है magnetic moment का direction अभी भी उपर ही है क्यों? क्योंकि जो magnetic moment है वो भी साथ-साथ घूम रहा है इस वज़े से फिर से talk लगेगा और फिर से कहानी repeat होती रहेगी और एक coil गुल-गुल-गुल-गुल-गुल-गुल-गुल-गुल-गुल घूमता रहेगा ठीक है? समझ में आई बात? इस से आप किसी भी चीज को connect कर देंगे एक्सल कर यूज करते हुए तो वो चीज भी घूमने लगेगी यह आपका motor बन जायेगा ठीक है पीटा? कोई डाउट है? यह तो class 10 थे पढ़ा था ना? आज तो DC motor ऐसे वर्क करते हैं यह DC motor या फिर डाइनमो का वर्किंग है हम लोग क्या करते हैं? बीच में connection चेंज कर देते हैं इसको क्या बोलते हैं? split ring commutators ठीक है? क्या कहते हैं? split ring commutators और यह जो brush लगाओ काउन सा brush है? carbon brush है ठीक है? यह जो coil ISO क्या बोलते है? armature ठीक है पीटा? कोई डाउट है इसमें? नहीं सब आसान से है ना? ओके फिर हम आगे बढ़ते हैं क्लास 10 वे समझने थोड़ी परिशान भी थी क्लास 12 सिले ते बग्दम लल्लू है ना? यह आपको डिरेक्ली टॉर्क का पता है M वेक्टर कास B वेक्टर रिगाल दोगा टॉर्क आ जाएगा राइट? अगर आप HC वर्मा खोलोगे तो HC वर्मा में 2 galvanometer है एक galvanometer को कहते हैं tangent galvanometer उस galvanometer की working में Earth का magnetic field यूज होता है ठीक है? वो हमारे syllabus में नहीं है बट फिर भी मैं हलका हुलका बता रहा हूँ उसके बारे में आप चाहो तो उसको HC वर्मा से reading लगा सकते हैं उसकी मैंने लगाई थे अपने time पर क्या था? आपका जो moving, sorry, जो tangent galvanometer होता है उसमें क्या होता है? आप एक magnet को एक current carrying coil के अंदर रख देते हो, ठीक है? उस magnet के उपर current carrying coil का magnetic field भी एक कर रहा होता है और Earth का magnetic field भी एक कर रहा होता है तो जो magnet है, वो किधर point करता है? दोनों के resultant के direction में, हाँ या ना? करेगा की नहीं करेगा? Earth का magnetic field और coil के magnetic field दोनों का resultant direction आएगा उस direction में magnet point करेगा अगर उस magnetic field में आप magnet को रख दोगे तो हाँ ना? तो उसे साब से अगर current ज्यादा होगा तो जो resultant उसका direction चेंज हो सकता है इसके हिसाब से हम लोग deflection देखकर पता लगाते हैं कि current कितना flow कर रहा होगा? ठीक है? अब उसमें दो-चार problems हैं क्या सबसे पहले तो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग magnetic field होता है earth का इसलिए अलग-अलग जगह पर मतलब आप एक country में उसका manufacturing करके दूसरी country में नहीं बेच सकते हैं और जहां पर use होने वाला है वहां earth का magnetic field कुछ और होगा इस वज़े से current का measurement है उस galvanometer में उतना सही नहीं आयाएगा हाई है ना? गलत कह रहा हूँ मैं? क्योंकि वहां पर जो tangent galvanometer है उसमें क्या use हो रहा होता है? Earth का magnetic field use हो रहा होता है ठीक है? अब मेरे नाइम पर क्या हुआ था? मेरे 12 के साथ selection नहीं हुआ था 12 में मैं जब मैं था तब यह galvanometer स्लिवस बनाई था और अगले साल स्लिवस में आ गया ठीक है? स्लिवस में था moving coil galvanometer मुझे पता नहीं था मैं ऐसी हसर में उठा के पढ़ रहा था तो मुझे tangent galvanometer दिखा मेरे को मन किया पढ़नेगा की work कैसे करता है out of curiosity मैंने tangent galvanometer पढ़ डाला मेरी curiosity खताम होगी उसका just अगला topic दे रहा है moving coil galvanometer वो मैंने नहीं पढ़ा ठीक है? मनला जो स्लिवस में नहीं था उसको पढ़ लिया जब मैं IIT का exam देने गया तो उसमें 60 में से 6 नंबर का moving coil galvanometer पर बेस्ट question आया ठीक है? जो मैंने नहीं पढ़ा था उस पर तो ऐसी गलतिया ना करें छोटे-छोटे topics होते ना ऐसे कई बार गड़बडियां कर देते हैं मेरे बाकी 54 out of 54 थे वो 6 नंबर मेरे नहीं नहीं होए तो मेरे 60 में से 54 मार्क था थे उस पिपर में तो वो सिर्फ इसलिए था क्योंकि मैंने moving coil galvanometer जो chapter था वो chapter ही छोड़ दिया था मुझे पता नहीं था इसलिए वस में ठीक है? तो मैरे करने का मतलब है कि प्लीज सारे टापिक्स दिहान से पड़ेंगे तो मुविंग क्वाइल galvanometer क्या होता है? कैसे वर्क करता है? यह समझता है सबसे बढ़े तो galvanometer का मतलब क्या है? galvanometer is a device that shows deflection when current flows through it ठीक है? यह एक ऐसा device है जिसमें deflection होता है जब करेंट उसके थू फ्लो करता है तब ठीक है बटा? यह कैसे वर्क करता है? तो आप समझ लीजिए हम लोग क्या करते हैं? यह वर्टिकल डाइग्राम है हम लोग एक कोईल को लटका है यह स्प्रिंग नहीं है बट एक यह सॉलिड वायर है जिसको टर्न करने में थोड़े टॉक लगाता है यह समझ लीजिए एक वाली स्प्रिंग है आपने खिलोनों में देखियो कि यह स्पाइरल स्प्रिंग देखी हैं? यह थोड़ो इसको छोड़ों यह डाइगरामी क्यों बना रहे हैं? फाल्तू कन्फिजन है यह सिंपल एक वायर ही है ठीक है? जिसमें आप टॉर्शन क्रीट करता हैं टॉर्शन पढ़ाया था हमने क्लास 11 में के नहीं पढ़ाया था? याद है टॉर्शन? तो यह एक वायर है इस वायर से हम लोगों ने क्या किया है? एक कोईल को ऐसे टांग दिया है इस फोईल में खूप सारे लूप सो है और यहां पर हमारे एक्सटोनल सर्कृत से ये कनेक्टेड है मतला हम को जहाएंपर करेंट मेजर करना है उसको इजए अता इन नो मीन के बीच में एड़र और एक जिए एक एट एक वेलन तू गयरिनुमेटर जिसमें यह वाला पॉइंट यह वाला पॉइंट वी है को दित्क्त हैं समझ मा रहा है इसका मतलब क्या है ढूं मैंने क्या किया है इस कोई को होटत श्यू मेलेटLaughter के अंदर रखा है होटत ही मैंने सम्हेचल मेले लिए है जो कुछ प्यंद और क्या है स https टॉप्पैवल स्बाड बेन सबाड़ा कि यह आपका North Pole है और यह आपका South Pole समझ मारा रहा कि नहीं आ रहा? ठीडी ड्रैगराम बना रही है, समझ मारा है? यश सॉर अबसीकली अगर नहीं समझ मारा तो बता दे रहा हूँ, अगर मैं इसका Top View देखूं तो Top View में यह आपका North Pole है और यह आपका South Pole है बीच में ऐसे करके आपका Coil रखा हुआ है multiple turns है ठीक है बेटा कोई दिक्कत है नहीं सब्सक्राइब इस वायर का Torsion Constant के है Torsion Constant के है घए हम इस वायर को ट्विस्ट करें ट्विस्ट करें इसे तो इसको ट्विस्ट तीदा एंगल से करने के लिए टाउ स इक्वल टू की अपलाई करना पदता है Torsion सम्झाया था ने 11th लास में कैसे वह था था कि यह वाला एंगल थीटा था कि तुसके लिए मुझे ऐसे टॉक लगाना पड़ा नहां पर नहां पर से यहां पर उल्टा कि तभी ने ट्स्टों डोन तॉन दॉन तॉक लगाओ ऑगी हो फंग अगिनिया लिए यादा कि इन्या सनद्द्डं ये टॉशन एंगल था और ये शीर एंगल था यदे सब भूल गया अ चलो तो जो टॉक लगाना पुड़ेगा देट टॉर्क वी प्रोपोर्शन दुदिस थीटा और टॉर्क इगल टॉर्शन कॉंस्टेंट के है ठीक है अब क्या होगा इसमें करेंट यहां से भूम रहा है लेट से करेंट ऐसे जा रहा है तो इसका मैगनेटिक मोमेंट कि दर आ एक्षिन अना को दिक्कत है तो टॉर्क इतना हो जाएगा ताव वेक्टर इसकल दू एम वेक्टर क्रॉस भी वेक्टर होता है ताट इसकोल दू अब एम कितना होता है एन आई ये एन आई आई ए बी अब लोशा साइन थीटा जहां थीटा जहां थीटा इस एंगल बिट्विन एम वेक्टर एंड बी वेक्टर हाँ या नहीं है इसको जोड़े पूरा एक सर्कल बना देगा उसका सेंटर यहां है इसके वेसे क्या होगा जो मैंनेटिक फिल्ड आएगा नहां पर नॉर्थ पोल से साउथ वो कुछ ऐसा है यहां से नॉर्मली निकलेगा या नॉर्मली एंटर करेगा तो मैंनेटिक फिल्ड कुछ ऐसा होगा उर्मली एंटर कुछ दो का ऊचिए पूर्मली एंटर कुछ आएगा वड़े पिल्ड आएगा नॉर्मली एंटर कुछ आएथ टर जींस आएगा यहां एप थ। क्या होगा कि क्योंकि मैंगेनिक फिल रेडियल हो गया है खास तोर से इस वायर ke कि दहान दिजेगा कैंध इस वायर पर नहीं लगा़ लगेगा तॉर्ट ओर वायर तो मेंगेच्ट विल डेट्शन मेना गbor इस वायर पनर पर फोर्च लगेगा है ना है या ना और जहां पर यह वाले वायर पहुंच रहे हैं वहाँ पर सोचे ज़रा magnetic field तो एकदम radial direction में यह ना तो magnetic field और magnetic moment के बीच में basically angle कितना है 90 degree है ठीक है sin theta is equal to 1 as magnetic field is radial अगर नहीं समझ माया है तो लिखना इतना ही है कोई दिक्कत इसमें है नहीं है तो हम बोलेंगे इस torque के वेज़े से ऐसे घूमता जाएगा अगर टॉर कॉंस टॉर्क लगता रहेगा तो यह कोई गूमता ही रहे जाएगा ऐसा होता है गया नहीं ना कभी एक्लिए पहुंचेगा यह नहीं तो इस और को बैलंस ओन करेगा इसका टर्क इस वायर का टॉर्क तो एट एक्विलिब्रियम दिस एन आई अई sensitivity क्या हो जाएगी, current sensitivity क्या हो जाएगी? formula यादे है current sensitivity क्या है? definition यादे है current sensitivity की? sensitivity का आतला क्या है? deflection per unit current? मतलब this is equal to theta by i that is equal to nab कोई दिक्कात है बेटा इसमें यह moving coil galvanometer समझ में आया की नहीं आया? हाँ तुसको सब लोग फटाफट कॉपी कर लें कि अज़ कि लोगएगी झाल झाल